मा, मुझे बहुत भूत लगी है, थानी में क्या बना रही हो? बैठ जा बिटिया, मैं अभी तुझे कुछ खाने को देती हूँ मोनी के बाद पुश्पा की बाकी की चारो बेटियां, अनू, सोनी, गुडिया, कॉमल, फ्लेट लेकर बैठ कर भूग भरी आँखों से चुले की ओड जाकने लगती है तभी पुश्पा उन पांचों को रोटी में नमक घिस कर खाने को देती है तभी कॉमल मुह बना कर कहती है ये क्या मा, आज फिर से तुम हमें नमक रोटी के ला रही हो, मुझे ये नहीं खाना मरे लिए केक बना दो न, बड़ा मन कर रहा है खाने को आपको याद है मा, बाबुजी हमारे लिए हर कुछ दिन पर केक लेकर आते थे ये सुनकर गरीब पुश्पा की आँखें चल चला जाती है और वो भराए मन से बोलती है जो है वही खालो मेरी बच्चियों, क्योंकि अब इस दुनिया में तुम्हारे बाबुजी नहीं है अपनी गरीब मा को रोता देखकर पुश्पा की पांचो बेटियां भी रो पड़ती है मा, मत लो ना, गुलिया दीदी, राधा दीदी, मा क्यों रो रही है तुम मत रो ना, मुझे केक नहीं खाना मा इसके बाद पुश्पा अपनी पांचो बेटियों को नमक रोटी खिला कर सुला देती है पर अपनी बेटियों के सो जाने के बाद वो गरीब मा आखों से आंसु बहते हुए बीती जिन्दगी को याद करने लगती है जब उसका परिवार एक खुश्छाल परिवार हुआ करता था मा, मा, बाबुजी केक लेकर काब आएंगे? बाबुजी आते ही होंगे राधा, बस थोड़ी देर और आते नहीं होंगे बाबुजी आ गई वो भी अपनी प्यारी बिटी आरानी के लिए उसके मन पसंद का चॉकलेट केक लेकर चलो राधा दीदी, अब आप जल्दी से केक काटो फिर हम सभी मिलकर भर पेट केक खाएंगे मोहन और पुश्पा अपने हाथों से अपनी बीटी राधा का केक कटवाते है मोहन बहुती बढ़िया केक बनाता था वो केक की एक दुकान पर काम करके अपना परिवार पाल रहा था फिर एक दिल अह जी क्या बात है पिछले दो दिनों से आप इतनी देर से आ रही है पुश्पा क्रिस्मस आने को है न इन दोरों केक की डिमान बढ़ गई है और फिर नया साल भी आने वाला है इसलिए कुछ दिन देर से ही आ पाऊंगा ठीक है जी पर आजकल बड़ी कड़कडाती ठंड है दिन रात कोहरा चाये रहता है पाच्चे बजते ही इतनी धुंद छा जा जा रही है जरा ध्यान से आना उस वक्त पुश्पा की जुबान पर जैसे सरस्वती सवार थी उसके मन का डर आखर कार साच हो गया एक राब जब मोहन घर लोट रहा था तभी कोहरी की वज़ा से उसे सड़क से आई गारी दिखाई नहीं देती और वो उसे मार कर चली जाती है जिसके बाद उसकी मौत हो जाती है मोहन के जाने के बाद पुश्पा और उसकी पांचों बेटियों पर जैसे दुखों का पहार तूट पड़ता है उनके घर में खाने के लाले पड़ जाते है तब से पुश्पा गाउं के खेतों में बनिहारी करके अपनी बच्चियों को पाल रही थी जी आप मुझे और हमारी बच्चियों को इस तरह से छोड़कर क्यों चले गए पता है हमारी बेटियां केक खाने के लिए कितना तरस्ती है और मैं इस गरीबी में उन्हें केक तो क्या दो वक्त की रोटी भी ढंक से नहीं किलाब आ रही हूँ रोज की तरह पुश्पा उस कलकल आती ठंड में भी सुभा के पांच बजते ही बिचोना छोड़कर घर द्वार बहराने लगती है तब ही आंगन में जाडू लगाते वक्त ठंडी बरफीली हवा उसकी फटी पुरानी साड़ी से अंदर उसके रूह तक को सहरा रही थी आज तो बड़ी ठंड है ये बरफीली हवा तो तीर की तरह हड़ियों में चुब रही है तब ही अचानक पुश्पा की जोपडी का दर्वाजा हवा से तूट कर गिर जाता है और बरफीली हवा सीधे अंदर जमीन पर सो रही उसकी बच्चियों को कपाने लगती है अरे ये दर्वाजा कैसे तोट गया अब तो और ठंड लग रही है स्वेटर भी नहीं है अपनी मासुम बच्चियों को इस थरा ठंड में ठिटोरता देखकर पुश्पा का दिल निकलाता है तब ही वो देखती है कि उसके पड़ोसी अनाच की बोरियों को जला कर आग दाप रहे होते हैं ऐसे में पुश्पा उनसे कुछ बोरियां मांग लेती है और अपनी बच्चियों को उड़ा देती है आले वा मा ये तो बड़ा गर्म करता है इसमें जड़ा भी धन नहीं लग दी क्या ये स्वेटर है हाँ मेरी बच्चियों ये बोरा स्वेटर ही हम गरीबों के लिए स्वेटर है बिचारी अपनी बच्चियों की फिकर में भरी वो गरीब मा खुद एक फटी पुरानी जीनी साड़ी में कापते ठी टोड़ते खेत में आती है जहां खेत का मालिक जमुनादास उसे बहुत जाड़ता है अरे क्यों रे बश्पा अब आई है तुपूरे खेत की फसल की रोपाई बाकी है चल काम कर वरना आज तुझे आदे दिन के भी पैसे नहीं दूँगा जी जमुनादास जी इनी दुखों के बीच उस गरीब मा और उसकी बच्चियों की ठंड गुज़र रही होती है पुष्पा दुकान पर आकर पूछती है अरे भाईया वो वाला केक कितने का दिया तभी दुकानदार पुष्पा की गरीब हालत को देखकर उसे जाड़ कर कहता है पुष्पा के हाथों में पचास रुपए देखकर दुकानदार सरयाम अमीरों के बीच उसकी बड़ी बेज़ती करता है अरे दो कौडी की गरीब होका आप देखिये तुने अपनी है जानती भी है ये केक कितने का है पूरे धाई हजार का है ये केक धाई हजार का है और तुन पचास रुपए लेकर आई है अरे इसमें तो मैं तुझे एक पेस्ट्री भी ना दू चलबागे आजसे दुकानदार पुष्पा को धक्के मार कर भगा देता है और वो घर चली आती है जहां उसकी पाचो बेटियां आस लगाई बैठी होती है मा कल तो नया साल है सभी के मा बाबुजी ने उन्हें कुछ ना कुछ दिलाया है आप हमें क्या दिलाओगे पुष्पा अपने आसु पोच कर बोलती है बताओ मेरी बच्ची तुम्हें क्या चाहिए मा हमें बस एक स्वेटर चाहिए इन फटे कपड़े में बहुत ठन लगती है हम जानते हैं हम गरीब हो गए हैं न इसलिए अब हम पहले की तरह नया साल पर केक नहीं खा पाएंगे तो आप बस हमें एक स्वेटर ही दिला दो नए साल पर अपनी पाचो बेटियों के मन में केक खाने की ललग देखकर पुश्पा का दिल निकलाता है वो उन्हें गले से लगा के कहती है नहीं मेरी बच्चियों मैं तुम्हें कल नए साल पर केक जरूर खिलाऊंगी ये तुम्हारी इस गरीब मा का वादा है अगले दिन नया साल आ जाता है पुश्पा उपर वाले से प्रार्थना करके काम पर जाती है मगर उस दिन खेत का मालिक भी नहीं आता ये भगवान आच तो मालिक भी नहीं है सोचा था कि उनसे थोड़े पैसे लेकर अपनी बच्चियों के लिए केक बना दूँगी अब मैं अपनी बच्चियों को दिया वादा कैसे पूरा करूंगी तब ही उस गरीब मा को उस गेहू के खेत में थोड़ा बहुत सरसों, पालक, बथुआ, उगाहुआ दिखाई देता है जिसे वो तोड़ कर अपने आचल में रख लेती है तब ही उसे सबस्यों के खेत में कुछ गाजर के टुक्डे भी गिरे पड़े दिखते है जिसे वो ठाकर अपनी जोली में रख लेती है और घर आती है अपनी बच्चियों के लिए मैं केक बनाऊंगी सर्फ इससे बात नहीं बनेगी पुश्पा राशन का हर डिबबा बड़ी उमीद से टटोलती है जिसमें उसे थोड़ा सा सूजी और मैदा मिल जाता है जिसे मिला कर वो अपनी पाँचों बेटियों के लिए घास का केक बनाती और उसे गाजर के टुक्रे काट कर बड़े ही अच्छे तरीके से सजाकर डब डबाई आखों से अपनी पाँचों बेटियों की ओर देख कर कहती है देखो मेरी बच्चियों मैंने तुम्हारे लिए केक बना दिया है आओ चलो केक काटते हैं पुश्पा अपनी पाँचों बेटियों के साथ वो केक काटती है और सब को खिलाती है वो साग का केक पुश्पा की पाँचो बेटियों को बड़ा पसंद आता है मा ये साग वाला केक तो बड़ा ही स्वादिष्ट है बिल्कल वैसा जैसा बाबुजी बनाते थे हाँ मा ये केक बहुत ही अच्छा है क्या सच में मेरी बच्ची हों? तुम पाँचो को ये केक पसंद आया? हाँ मा ये लो खा कर देखो पुश्पा को भी वो केक बहुत पसंद आता है तभी राधा कहती है मा अपने कितना स्वादिष्ट केक बनाया है अगर हम यही वाला केक बना कर बेचे तो उससे हमारी खुब कमाई होगी पुश्पा की बेटी उसको कमाई का रास्ता दिखा दीती है जिसके बाद पुश्पा घास के केक के नाम से एक रेडी लगाती है और तरह-तरह का साग वाला केक बना कर बेचने लगती है जिससे अब धीरे-धीरे उसके हालाद ठीक हो जाती है